नमस्कार, मैं Apurva Maheshwari अलीगढ़ से आज आपके सामने स्वयं रचित एक कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ, जो कि समर्पित है समस्त नारी समाज को, जिसे प्रायः कमज़ोर समझ लिया जाता है। अपनी बात समझाने के लिए मैंने पौराणिक पात्रों का आधार लिया है, जो कि हम सबको ये समझाएंगे कि स्त्रियां कोमल हैं पर कमज़ोर नहीं। तेरी खामोशी युद्ध का तुमुल है, तेरी खामोशी युद्ध का तुमुल है, बातें शांति प्रस्ताव। तेरी फूंक से आंधी जन्मे, आंसुओं से सुनामी। तू ओस से ओला बने जैसे मनु से लक्ष्मी बाई, तू ओस से ओला बने जैसे मनु से लक्ष्मी बाई, तू शबनम से शोला बने जैसे पन्ना धाई, तू शबनम से शोला बने जैसे पन्ना धाई। सावित्री बन जब प्रेम करे तो काल को भी डराए, सावित्री बन जब प्रेम करे तो काल को भी डराए। द्रौपदी बन जब रार करे तो ग्वाले को रथ थमाए, द्रौपदी बन जब रार करे तो ग्वाले को रथ थमाए। तेरे लिए ही उठे राघव के बाण और माधव की तान, तेरे लिए ही उठे राघव के बाण और माधव की तान, तेरे लिए ही झुके दानव के ईश और मानव के शीश। तू सरस्वती का साम लक्ष्मी का दाम, तू सरस्वती का साम लक्ष्मी का दाम, तू चंडी का दंड, तू ही पार्वती का भेद है। तेरी भक्ति की शक्ति ने बैरागी को भी संतति दी। भगवान महेश और माता गौरी की बात कर रही हूँ। तेरी भक्ति की शक्ति ने बैरागी को भी संतति दी। उसने ही शक्ति की विरक्ति में फिर तांडव से विपत्ति की, उसने ही शक्ति की विरक्ति में तांडव से विपत्ति की। तू कुंती बन शील बचाने ममता त्याग दे, तू कुंती बन शील बचाने ममता त्याग दे, तो गांधारी बन ममता बचाने शील त्याग दे, तो गांधारी बन ममता बचाने शील त्याग दे। तू केकई का ओढ़ा हुआ बद, तू केकई का ओढ़ा हुआ बद, जिसने राम को नाम दिए। सोचिए, केकई नहीं होती तो भगवान कैसे बनते राम। तू केकई का ओढ़ा हुआ बद जिसने राम को नाम दिए, तू केकसी का ओढ़ा हुआ नाम जिसने रावण को बद दिए, तू केकसी का ओढ़ा हुआ नाम जिसने रावण को बद दिए। तू अघैन के बर्फ सी कठोर, तू अघैन के बर्फ सी कठोर, जेठ की धूप सी कड़क है। वक्त आने पर तू अघैन के बर्फ सी कठोर और जेठ के धूप सी कड़क है। तू फाग की फुहार सी कोमल है, तू फाग के फुहार सी कोमल, पर मौसम सी कमज़ोर नहीं। धन्यवाद।